जय हिंद फ्रेंड्स और नमस्कार viewers, hello and welcome to my youtube channel with the today very important discussion the topic of specially for NTA CUET PG 2022। आज हम बात करेंगे एक ऐसे महत्वपूर्ण सवाल की। यह सवाल उस एक छात्र का सिर्फ नहीं है बल्कि उन तमाम छात्रों का यह सवाल हो सकता है जो इस बार NTA CUET PG 2022 में प्रतिभाग करेंगे। तो ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको बहुत ही आपके CUET PG 2022 exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। तो आइए हम चर्चा करते हैं आज जो है common university entrance test post graduate programme 2022। इसकी जो है इंफॉर्मेशन बुलेटिन NTA की Official Website पर आ चुकी है। बिना इंफॉर्मेशन बुलेटिन पढ़े आप फॉर्म अप्लाई ना करें, ये मैं हर बार कहता हूं अपने हर वीडियो में। तो मैं बता दे रहा हूं क्या मुख्य मुख्य चीजें आपको ध्यान देनी है NTA CUET UG 2022 के अंतर्गत। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात ध्यान देंगे। आइए देखते हैं, चर्चा करते हैं। तो NTA तो आपको मालूम ही होगा, यह एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो कंडक्ट कराती है इंडिया में एग्जाम। तो CUET PG 2022 से रिलेटेड से लेकर के इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं and fee details for common university entrance test PG 2022 के लिए क्या-क्या लगेगा, सारी चीजें मैं बता रहा हूं। पहला जो है ध्यान दीजिएगा, online submission of application form जो स्टार्ट होगा 19 मई से लेकर के लास्ट डेट 18 जून 2022 तक शाम 5 बजे तक। डेट ध्यान से देखिए, मैं दोबारा बता रहा हूं, online submission of application form 19 मई से लेकर के 18 जून 2022, ठीक। और last date of successful transaction of examination fee 19 जून 2022 को ग्यारह बजकर के पचास मिनट शाम तक, ठीक है। तो ये ध्यान देंगे। और फी जो है, फी डिटेल्स के बारे में अगर चर्चा करेंगे तो फी कितनी लग रही है, through net banking, debit card, credit card, UPI, wallet किसी के माध्यम से भी कर सकते हैं आप। जो है जनरल के लिए application fee for up to 3 जो है आप देखिए टेस्ट पेपर्स, तो जो है जनरल के लिए आठ सौ रुपये लग रहा है। ओबीसी, एनसीएल जो एनसीएल में आएंगे, non creamy layer and general EWS economically weaker section के अंतर्गत उनका छह सौ application fee. SC, ST and third gender के लिए पाँच सौ पचास रुपये है and physical with benchmark disabilities के लिए फीस जो है पाँच सौ रुपये। उसके बाद बता दूं fee for additional test paper पर टेस्ट पेपर, यदि आप एक प्रोग्राम के अलावा अदर प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए फी चार्जेस जो लगेगी, जनरल के लिए अगर मान लीजिए एक प्रोग्राम आपने चयन किया है तो अगर फी फॉर एडिशनल प्रोग्राम कर रहे हैं तो आपको जनरल के लिए दो सौ रुपये एक सब्जेक्ट के लिए, ओबीसी, एनसीएल, जनरल, ईडब्ल्यूएस के लिए डेढ़ सौ और क्या बोलते हैं एससी, एसटी, थर्ड जेंडर के लिए डेढ़ सौ और फी-, फिजिकल विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटीज के लिए डेढ़ सौ रुपये। वहीं बात कर लेते हैं Fee for application fee for up to up to three papers foreign candidates के लिए जो आउटसाइड इंडिया हैं उनके लिए अगर वो थ्री टेस्ट पेपर देते हैं तो उनको चार हज़ार रुपये सबमिट करना पड़ेगा, फोर थाउजेंड। और fee for additional test paper पर टेस्ट पेपर वन थाउजेंड। अगर वो डबल प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको वन थाउजेंड जो है एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण ध्यान देंगे, बिना इंफॉर्मेशन बुलेटिन पढ़े मैंने पूरी रिसर्च करने के बाद जो है इंफॉर्मेशन बुलेटिन देखने के बाद तभी जाकर के आपको बता रहा हूँ। और आइए इवेंट्स के बारे, इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन क्या रहेंगे वो आप ध्यान से देखिएगा, उसके बाद ही अप्लाई करिएगा। तो जो है कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जो बता दे रहा हूँ। Correction in the particulars of application form on website only, सिर्फ वेबसाइट पर करेक्शन होगा, इतना ध्यान दीजिएगा। बीस जून दो हज़ार बाईस से लेकर बाईस जून दो हज़ार बाईस तक करेक्शन होगा, करेक्शन की डेट रहेगी, ये ध्यान देंगे आप। और उसके बाद downloading of admit card from NTA website, ये to be announce later on, later on the website, website पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा जब एडमिट कार्ड अवेलेबल होगा, ठीक है। और dates of examination to be decided, NTA निर्धारित करेगी कब कराना है। और ड्यूरेशन जहाँ तक है जुलाई के लास्ट वीक में कराया जाएगा। और duration of examination two hours यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स का होगा, ठीक है। और day timing of examination shift first दस बजे से लेकर के सुबह बारह बजे दोपहर तक, और शिफ्ट सेकेंड तीन बजे से लेकर के शाम और पाँच बजे तक, ये ध्यान देंगे, ठीक है। सेकेंड शिफ्ट दो शिफ्ट में होगा। और जो है आपको centre date and shift of examination as indicated on the admit card पर दिया रहेगा, ये ध्यान देंगे। और, और दूसरी चर्चा कर लेते हैं हम, अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप स्पेशली जो है NTA की वेबसाइट पर विजिट करिए, W W dot N T A dot A C dot in और C U E T N T A dot N I C dot in P G लिख दीजिएगा, तो उसके बाद वो अपने आप पूरा उसका जो है होम पेज आ जाएगा। वहाँ से आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करिए, पूरा डिटेल्स में पढ़िए, तब उसके बाद जा कर के ऑनलाइन प्रोसेस को आगे कंप्लीट करने की वो करिएगा। और अदर्स कुछ जानकारियां हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ कैसे आप प्रोग्राम का चयन करेंगे। कितने बच्चे एग्जामिनेशन स्कीम के बारे में समझ ही नहीं पाते CUET के अंतर्गत। तो मोड ऑफ एग्जामिनेशन एक बता दूं इससे पहले चर्चा एग्जामिनेशन स्कीम में, तो CUET PG 2022 will be conducted in computer based test only, सी, केवल सीबीटी मोड में होगा, ये ध्यान दीजिएगा आप। और medium of question paper CUET PG 2022 will be conducted in English and Hindi, ठीक है, बिलिंगुअल रहेगा, दो लैंग्वेज आपको रहेंगे। एक्सेप्ट फॉर लैंग्वेज, uh, एंड साहित्य papers check details from Bunching list available in the information bulletin. Details पढ़ेंगे, सारी चीज़ आपको मिल जाएगी। और बात रही स्ट्रक्चर ऑफ क्वेश्चन पेपर्स की, तो आप क्वेश्चन पेपर के स्ट्रक्चर को देख लीजिएगा। पैटर्न तीन, तीन पैटर्न में डिवाइड किया गया है। उसके बाद क्वेश्चन पेपर है, पेपर कोड, कौन से पेपर कोड के प्रोग्राम को आप सिलेक्ट करते हैं ये ध्यान दीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण बात। और रही बात मार्किंग स्कीम की, तो ईच क्वेश्चन कैरीज जो है फोर मार्क्स, प्रत्येक करेक्ट आंसर को आपको मतलब प्रत्येक के लिए फोर आंसर रहता, फोर मार्क्स रहेंगे। और four for each correct responses candidate will four, अगर आप सही क्वेश्चन करते हैं तो आपको फोर मार्क्स दिया जाएगा। और उसके बाद for each incorrect response one mark will be deducted from the total score. Total scores में से अगर वन गलत होता तो आपका वन मार्क्स जो है डिडक्टेड कर दिया जाएगा। तो ये सब ध्यान देंगे मार्किंग स्कीम के अंतर्गत। और उसके बाद बता दूं, examination will be conducted on multiple days in two day slot, two day two slots per day as given below. दो स्लॉट्स पर डे रहेंगे, ये ध्यान देंगे, ठीक है। और रही बात, और एक चीज ये करेंगे, CUET PG में तब जब आप day slot, test paper, programme, degree, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण ध्यान दीजिएगा, कौन से प्रोग्राम में किस लिए, किसके लिए अप्लाई करना है वो सारा डे स्लॉट स्लॉट वाइज दिया रहेगा, ठीक है। फर्स्ट फर्स्ट स्लॉट में कौन कौन से पेपर होने वाले हैं, किसके होंगे, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, लगभग आपका जो है एट से लेकर के ten, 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 total ten है, टोटल टेन पैटर्न है। टेन, टेन पैटर्न में आपको जो है क्वेश्चन पेपर पूरा जो, जो है पूरा टेन जो है टेन डेज में कंप्लीट कराया जाएगा। पैटर्न की बात सॉरी मैं कह दे रहा, वो दूसरा कोई एप्लीकेशन देख रहा था। तो पूरा टेन डेज में कंप्लीट कराया जाएगा। स्लॉट फर्स्ट, स्लॉट सेकेंड, ये ध्यान दीजिएगा, आप देख लीजिएगा, टेन डेज में पूरा कंप्लीट कराएगा NTA। और एक चीज़ और इम्पोर्टेंट बता दूं, भी important syllabus for CUET आप देख सकते हैं। और एलिजिबिलिटी एंड क्वालिफिकेशन आप तो इतना बेहतर समझ ही सकते हो कि क्या एलिजिबिलिटी एंड क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो ये सब बातों का महत्वपूर्ण ध्यान रखेंगे और क्या डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं, ये सारी चीज़ें डिटेल्स देखने के बाद ही आप और तब जा कर के और चॉइसेस आप सिटीज़ सेलेक्ट कर लीजिएगा आप अपनी। और एडमिट कार्ड क्या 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 प्रोसेस रहेगा वो आप समझ सकते हैं, शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन देख सकते हैं। और लास्ट में आ जाएगा कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट कर रही हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। जो है CUET के अंतर्गत इस बार जो जो यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट कर रही हैं, और वही ईमेल आईडी मोबाइल नंबर दीजिएगा जिस पर आपका सारी डिटेल्स जो है भेजी जा सके, ये बहुत महत्वपूर्ण ध्यान देंगे आप। तो आगे जो विश्वविद्यालय पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन सारे विश्वविद्यालयों को आप जानते ही होंगे। जैसे ही NTA bulletin, official bulletin download करेंगे आपको बता, उसमें सारी डिटेल्स हैं। लेकिन मैं विश्वविद्यालय का नाम बता दे रहा हूँ कौन कौन से विश्वविद्यालय पार्टिसिपेट करेंगे CUET PG में।
List of central universities participating universities, ठीक है, कौन से CUET PG में कौन कौन से विश्वविद्यालय पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसकी डिटेल्स को मैं बताता हूं आपको। ध्यान से देखिए, पहला है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, उसके बाद Banaras Hindu university, central tribal university of Andhra Pradesh, central university of Andhra Pradesh, central university of South Bihar, central university of Gujarat and central university of Haryana, central university of Himachal Pradesh, central university of Jammu, central university of Jharkhand, central university of Karnataka, central university of Kashmir, central university of Kerala and central university of Odisha, central university of Punjab, central university of Rajasthan, central university of Tamil Nadu, Indira Gandhi national tribal university Amarkantak IGNT regional centre Manipur and doctor Harsingh Gaur विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश, गुरु घासीदास विश्वविद्यालय, हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय, Manipur university, north eastern hill university, Pondicherry university, Sikkim university, Tezpur university, the English and foreign languages university, Tripura university, university of Hyderabad, Mahatma Gandhi central university, central Sanskrit university, national Sanskrit university, B R Ambedkar school of economics university, Madan Mohan Malviya university of technology and national rail and transport institute, doctor APJ Abdul Kalam technical university Lucknow Uttar Pradesh, Devi Ahilya विश्वविद्यालय, Sardar Vallabh Bhai Patel of police security and criminal justice and Rajiv Gandhi national institute of youth development apex university. इतने सारे विश्वविद्यालय CUET PG 2022 में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये ध्यान से मैं उम्मीद करता हूं आप देखे होंगे शुरू से लेकर लास्ट तक। और जो भी CUET PG 2022 से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछें, मैं आपके सवालों का जवाब पूरी तरीके से देने की कोशिश करूंगा। चाहे कोई भी क्वेश्चन, केवल नास की CUET PG, CUET UG या वर्ल्ड की किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, किसी भी प्रोग्राम, किसी भी एडमिशन इंफॉर्मेशन से रिलेटेड आप जानकारी पूछ सकते हैं। और हाँ, ये जो हम हमने आज चर्चा की CUET PG 2022 से लेकर के विषय पर चर्चा जो हुई, अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे। और मैं जल्द ही एक फॉर्म अप्लाई करके आपको जो है आने वाले कल में वीडियो अपलोड करूंगा और आपको दिखाऊंगा किस तरीके से। तो इंतजार करिए उस वीडियो के लिए CUET PG 2022 कैसे एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होगा। और ये इन्फॉर्मेशन उन सभी को share करिए जो CUET PG 2022 में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। और आप सभी लोग मेरे इसी तरह मेरे वीडियो से लगातार जुड़े रहिए। आप मेरे youtube channel को सब्सक्राइब करें, like करें और share करें और bell icon को प्रेस करें। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat। Wish you all the best CUET post graduate program all candidates. जय हिंद, जय भारत।